नमस्कार आईए साथ पर प्रकाश डालें उससे पहले एक जरूरी सूचना जो लोग हस्तरेगा सीखना चाते हैं उनके लिए हमने एक नया चैनल सुरू किया है चैनल का नाम है सुरसती पामिस्ट्री आप नीचे जाकर डिस्केप्शन में देख सकते हैं और लिंक तक पहुँचकर सब्क्राइब लाइक और शियर भी कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले मैं आपकी कनिश्टा उगली के बारे में बात कर लेता हूँ कनिश्टा उगली मुझे इसलिए यहां से दिखने पड़ी आपके लेप्ट हैंट से के मुझे को यहां पर कुछ देखना था कि आपकी लंबाई उगली की औसथ कहां तक पहुँची होगी बिल्कुल पहुँच गई सूरिया के पहले पर्व तक यदि कुल मिला करके कहूँ तो यह इस बात को दर्शाने वाली उगली के आपके जीवन के अंदर आप अपने निर्णे मजबूती के साथ लेते हैं साथी साथ अपनी बुद्धी आपकी यारदास बहुत अच्छी है और बहुती प्रबल रूप से दूसरे को अपनी बात को समझाने की शक्ती भी आपके पास में है गुल मिला करके तीसरा वाला पर्व ये वाला पर्व जो होता है बुद्धी का इतको धन का पर्व भी कहते हैं यानि के मुझे चाहिए धन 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 और बुद्धी में बसा हुआ है सिरफ धन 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 तो यहां इस प्रकार की रिकाएं चाहे पीडा हो जाए पर मुझे धन चाहिए अब मैं आपके सीधे सीधे राइट हैंड पर ही पहुंचता हूँ बागी को यहों बढ़ने के लिए तो चलिए यहां मैं बात करता हूँ आपके राइट हैंड में और यहां आपकी क्योंकि ये वर्तमान का काल है यहां अधि मैं इसको पहुंचता हूँ तो इसको सूरिय की उंगली बोलते हैं सूरिय की उंगली और इतनी अच्छी लंबाई में जो सनी की उंगली को छुने के लिए विकरार है व्यक्ति पूरा शाम, दाम, धंड, भेज सब कुछ अपनाएगा अपने जीवन के अंदर गत और अपनी उचाईयों को प्राफ्ट करने के बाद ही दम लेता है ऐसी व्यक्ति के अंदर पूरी की पूरी एक तरह से बल है और अपनी सक्ति के दुआरा अपने आपको प्रूब करने वाली जित्ध जो होती है वो सुर्य की उगली के अंदर मौजूद है बात कर लेते हैं आपकी शनी की उगली की शनी की उगली कुछ जुकाफ टन लेकर के है यानि कि जब इस तरह की उगली मुड़ी हुई होती है तो व्यक्ति अपने जीवन के अंदर सनी की ढईया सनी की साड़ी साथी जो होती है उसमें थोड़ा सा बहुत खराब शनी नहीं होगा कुली का तो कि कुल मिलाकर के थोड़ा सा उस समय व्यक्ति को सामना करना पड़ता है कुछ आर्थिक समस्याओं का आईए बात कर लेता हूँ मैं अपके ब्रस्पति परकी ये ब्रस्पति के उंगली और बिल्कुल अच्छी अनुकुलता के साथ में जहां सुक्सुविदाएं देती है तो ऐसी बातनी व्यक्ति दानपुन भी करता है जहां उसको दिखलाई देता है वहाँ दानपुन भी कर देता है और पिटर्स में भी दानपुन कर देता है परन्तु ये बीच का इतना बड़ा गैप जब जब व्यक्ति के पास में मौजूद रहेगा व्यक्ति धन जहां कितना भी कमाले इन्वेस्टमेंट उसका धन बहुत तेजी से होता है तो यहां धन के आगमन कितने भी सही परन्तु इन्वेस्टमेंट भी बहुत जादे मजबूती के साथ है ये इस प्रगार को दर्शाता हुआ आपका यहां पर ब्रस्पति की उंगली भी है अब बात करता हूँ आपके बुद्द पर्व की बुद्द पर्व हमेशा जाना जाता है अच्छी बुद्धी के लिए आपकी उंगली को देखा साथ इसाथ इन रेखाओं को देखता हूँ तो यानि के धन के आगमन आपके पास जितने जाय चाय रस्ते हो जाने के परंतु धन के आगमन के भी रस्ते आपके हाथ के अंदर कई कई प्रकार से बने हुए हैं तो यहाँ धन के आगमन अब बात करता हूँ आपके सूरिय परवत की सूरिया का परवत यहां धन परवत से निकलने वाली एकरे का सूरिया परवत को पहुची साथी साथ यहां एक मचली का सारूप बनेगा बीच में जाकर के जो मचली उपर जाकर के देखेगी नीचे वाली भी बन सकती ऐसे इंडिकेशन्स में और यहां भी यानि कि कुल मिलाकर के सूर्य परवत की तरफ मचली जब दी देख ले तो व्यक्ति अपने जीवन में उचाईयों को प्राफ्ट करता है तो यहां इस फरकार से यहां यह जो इंडिकेशन्स बने हैं यह बताते हैं कि व्यक्ति जब तक दम नहीं छोड़ता जब तक वो उचाईयों को प्राफ्ट रा कर ले चाहती साथ आपके लिए रापने पूछा राजनीती के लिए राजनीती के लिए जो इंडिकेशन्स यहां पर चाहिए सूर्य परवत की मचली राजनीती में सफलता दिलाती है राजनीती योगों में ले जाती है राजनीती के कारियों को करने से व्यक्ति धन भी कमा लेता अब बात करूँगा आपके एक और पड़की जिसको बोलते हैं यहां पर धन का पर यानि के यहां शनी का पर शनी का पर धन का पर और यहां पर बहुत सारी रेखाएं अगर देखें नीचे से जाकर के उपर को श्रोत बनाती हुई यानि के कई कई स्रोतों के द्वारा कई कई माधिमों के द्वारा धन के आगमन यहां बने हुए हैं तो ये इस प्रकार की रेखा यहां पर इंदकित करती है तो आपके पास धन के आगमन अंतर समय तक भी बने रहेंगे यहां दर्शाती आपकी यह जो रेखाई जो खड़ी है इनको धन रेखाई कहते हैं वो भी यहां पर दर्शाती है आईए बात कर लेते हैं आपका यहां एक छोटा सा एक्सका चिन और साथी साथ यह खड़ी रेखा हैं जीवन के अंदर कई सारी संपत्यों के मालिक पैतरिक संपत्य का मकान भी आपको अवश्य मिलेगा तो चलिए यह यहां प्रस्पती पर की बात हो गई अब बात करूँगा आपकी मुखेरिक रेखा के बारे रेखा आपके हद की रिखा और यदी मैं देखता हूँ तो यहाँ पर विवा रिखा एक, दो और ये तीसरी रिखा ने जाकर के दिखा दिया हिर्दे रिखा को बिल्कुल निश्चित बात हो गई कोई परमात्मा की किरपा हो जाए तो बात अलग है वरना दो विवा के योग भी स्याँ पर बहुत जादे इंडिकेशन से दिखलाई पड़ रहे हैं तो साती सात यदि दो विवा ना हो तो हिर्दय रिखा यहां जाकर के सुरू से ये दोहरी रिखा के साथ और ये जीवन के लगबग 38 में वर्स के बाद में बनने वाला ये दीब यानि के आपके हिर्दय संबंदी आपकी पतनी को आपके कारियों के दुआरा दुख पहुँचे ऐसा समझ सकते हैं साती सात एक इंडिकेशन से और भी बता रहा हूँ यदि ऐसा नहीं हुआ या पतनी के साथ विवाद नहीं हुआ या जगड़ा जंजट नहीं हुआ तो यहाँ पर एक बहुत बुरा संकेत और भी है ये दीब यानि के कुल मिला करके 38 साल से लेकर के और लगबग लगबग यहाँ आप कह सकते हैं 55 वर्स की आयू तक आपको स्वास्त संबंदी समस्याओं का सामना किसी बड़े एकसी रेंट का सामना या किसी बड़े रोक के कारण सरजरी का सामना इस तरह के अवस्ताएं यहाँ पर बनी हुई है तो यह अच्छे संकेत यहां को मिला करके आपकी हिर्दे रेखा से मुझको दिखलाई नहीं दिये अब मैं बात करूंगा आपकी मस्तिस रेखा के बारे में यानि कि कह सकते हैं कि कमजोर व्यक्ति नहीं है दबंग टाइब का होता है और व्यक्ति अपने कड़क निड़नेों के दुवारा जाना जाता है यानि कुल मिलाकर के कहूं तो हिर्दे अगर कड़क है और साती सात यहां मस्तिक से लिए निर्णे भी कटी नहीं व्यक्ति के होते हैं तो यहां इस परकार के रिखा है जाकर पहुँच रही है सिरफ और सिरफ सुरिय के परवत तक बहुत जादे गहराई में यानि यस यस मुझे चाहिए ऐसा दर्साने वाली यह रिखा अब मैं बात करूँगा आपके मंगल परवत के बारे में मंगल परवत और ये मंगल परवत यहां पर बहुत जादा उठा हुआ है इतना जादा मंगल परवत का उठा हुआ होना अच्छा नहीं कह रहता यानि कि ये व्यक्ति को जादे मनमानी करने के लिए करता है साथी साथ व्यक्ति का सहस जादा बड़ा हुआ होता है ऐसा व्यक्ति इन रिखाओं के दुआरा मांगलिक जनम जात मांगलिक भी होता है तो कुल मिला करके ये रिखाओं के संकेत मैं अती सहास के लिए आप से मना करूँगा कहीं किसी जगड़े जंजट के आप मैंने दिखाए बता भी दिया कि 38 साल से रिखाओं पच्पन तक बहुत टिफीकल टाइम है आपके लिए किसी जगड़े जंजट में आपको चोट फैट का सामना ना करना पड़ जाए तो चलिए ये सब भी हो गया अब मैं बात करूँगा यहां से लेकर के एक अन्य रिखा के बारे में एक रिखा ये मंगल परवत से रिकर रही है और जाकर के ये सूर्य परवत को देख रही है सहास के दुआरा यस की प्राप्ती का ये चिन जाने वाली रिखा मानी जाती है तो चलिए ये भी हो गया अब बात करूँगा इसके बाद में आपकी चंदर परवत की चंदर परवत और यहां पर इतना जादा परवत यहां बहुत जादा रिखायतों नहीं खड़ी हैं तो लेकिन कुल मिलाकर के मैं कह सकता हूँ कि चंदर परवत जब अलुकूल होता है तो ऐसा व्यक्ति जल के द्वारा पानी के द्वारा रस के द्वारा पेंट्रोल के द्वारा डीजल के द्वारा शराब के द्वारा ऐसे कामों से व्यक्ति काफी अच्चा लाब प्राप्त कर जाता है तो एक काम यदि कोई करना चाहे तो आप इससे संबंदित काम करेंगे तो उससे आपको लाब मिलने के संकेत भी है साथी साथ एक रेखा यहां से निकल लगी है आपकी भाग के रेखा इस चगे से निकल करके जब रेखा जाती है सीधी सीधी भाग के रेखा तो व्यक्ति में कुछ ना कुछ बुराई यानि क या तो शराबी हो सकता है जुवारी हो सकता है कोई या ब्याज बट्टे का काम करने वाला हो सकता है कोई ला कोई बुराई का काम करने की वज़े से व्यक्ति के अंदर धन के आगमन प्राप्त होते हैं तो यहां उस पर इन्वेस्टमेंट भी होता है यारी कि गलत कारियों प पर नजर आते हैं चलिए तो यह आपकी मैंने भग्य रिखाओं को और दिख लेता हूं तो लेफ्ट हैंड पर कुछ बात मैं आपको बताना चाहूंगा देखिए आपके लेफ्ट हैंड यहां पर मस्तिस रेका दिमाग में सिरफ धंदन तक जाने वाली रेका केवल धन चाहिए और साती सात यह राहू छेत्र से निकलने वाली रेका चंदर परवत का जब जब मैंने संबंद बताया राहु चेतर से निकल करके चंदर परवत पर रेक पहुचने वाली रेका जटके का धन दिलाती है साती जात यहां एक काला चिन भी है तो कुछ ना कुछ जटके का दन गलत कारियों से धनके संकेत भी यहाँ पर आपको पिछले जीवन में मिले होंगे तो यह आपका left hand है जो 35 से पहले आपको लाव दे गया होगा अब जटके का दन किस तरह है कभी कभी सरकारी कारियों में भी जटके का दन मिल जाता है तो कहीं ना कहीं से यह मिला आईए right hand पर चलते हैं वापे से तो यहाँ बात करते हैं तो अब आपकी भागगेरी का एक होई दूसरी भागगेरी का यहाँ से और जित हो रही है आपकी यह 37 वर्स के बाद दूसरा काम और यहाँ पर यह वाल एक काम लगातार चली रहा है आपका और भी छोटे मोटे काम के संगेत हैं यानि हो सकता है कि आपके दो से तीन संबंदित कारियों का आपके सामने हो यह जो एक्स का चिन होता है इसका काम होता है पहवाई की जीवन को बचाना तो इसने तो अपनी दर्फ से प्रियास किया है परंतु बज़रा वहाँ जो यह वाला चेतर है उसकी वहेसे थोड़ा सा मुझे आपने का साधी और लव लाइफ मुझे आपके विवा चूटने के संकेत ग्याओर लव लाइफ से विवा होने के संकेत या दूसरी औरतों के साथ संबंद के संकेत यहाँ पर मुझे मिले फ्यूचर में वैल्थ की जहां तक सवाल है इतना आसान नहीं है कि आपको जीवल में आगमन धनके लगे रहेंगे लेकिन लगातार रेखाएं कुछ काटती हुई भी है तो आपके पास जो फ्यूचर में लगके है वो वैल्थ की पोजिशन है वो कुल मिलाकर के इतनी आसान हैं टीफिकल है काफी और लेकिन धनके स्रोताब बनाते ही रहेंगे तो चलिए यह आपकी सारी रेखाओं को मैंने पढ़ा अब मैं थोड़ा केतु परवत को देख लेता हूँ यहां केतु परवत से निकलने वाली आपकी यह रेखा यहां इस पड़का को दर्शाती है कि व्यक्ति कुछ परिवार से रूप से भी मजबूत होता है यानि कि कभी-कभी परिवारिक सहयोग और कभी-कभी परिवार से संबंदित जमीन जादाद्वी व्यक्ति को मिलती है तो यहां यह संकेत हो गया केतु का बात कर लेते हैं शुक्रपर्व और की होत देखना हो तो यहां पर ठीक ठाक आपका शुक्रपर्वत है तो जो जिवन के संसाधन है वो आपके पास में वर्थ मान के अंदर भी मौजूद है संतान रिखाएं भी हाथ के अंदर 2-3 संतान रिखाओं का योग भी है तो संतान भी 2-3 संतान का योग आपके हाथ से चमकता है बाकी पतनी के हाथों से बता लगता है अब बात करता हूं आपकी आयू रिखा की आयू रिखा और आयू रिखा काफी अच्छी खासी लंबी आय पूरे हाथ में देखा मेंने तो मुझछे सबसे ज़ाद है आपकी personal life कह दीजीए या भिवाग की कह दीजीए या love life कह दीजीए कुछ भी कह दीजीए पूरे हाथ में सबसे ज़ाद है पीडित अभी जो है instructors यानि कि आप 41 में वर्स में यहां यदि बात करने में भाग्य रेखाऊंगी तो धनकी रेखाएं तो लगातार चल रही है यह 41 में वर्स यहाँ इदर से 41 में वर्स यह तो सही चल रही है लेकिन जो असली पीड़ा है वो आपकी हिर्द्य रेखा है वो आपकी परसनल लाइफ है आपकी साधी है आपकी लब लाइफ है उसको आपको बचाना है आप उस पर जादे फोकस किजिए धनकी अग्बन तो आपको बनता ही रहेगा यस भी आपको मिलता ही रहेगा लेकिन वो यस बदनामी में ना बदले इसके लिए आपको ध्यान रखना है इसके आप क्या करें एक बहत्रीन सा पुकराज जो बीच में उपर गैफ नजर आ रहा है इसको भरेगा तो एक बहत्रीन पुकराज आप इस उमली के अंदर धरन करें यदि आपको मिल जाए तो ठीक है नहीं तो हम सैंपल दिखला भी सकते हैं और आप तक पहुचा भी सकते ह आपको यह करना है दूसरा स्वेंपर नियंतरन करना होगा नियंतरन भी अपने आप में कुपाय ही होता है स्वेंपर आपको नियंतरन करना होगा कि आप कोई भी गलत कार्य की तरफ आकरसित ना हो ना बढ़ें कोई परेशानी का सामना ना करना पड़ जाए आपको साथी स अपनी पूजा में आप अगर रोजाना रुद्राष्ट कम पढ़ेंगे हनुमान अश्टक पढ़ेंगे तो काफी कुछ बादाएं आपकी हल हो जाएंगे तो ये अपने आप में जो सारी अविखाओं के परवतों के बारे में जो बताना था मैंने आपको बता दिया है बस इ करें यही मेरी सुब कामना है नमस्कार